हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल स्टैलो रूप्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि सर्दियों में आप अपने बालों की देख भाल कैसे कर सकते हैं विंटर्स में बहुत से लोग बाल जढ़ने की प्रॉब्लम से परिशान रहते हैं अगर आप भी इस प्रॉब्लम से परिशान है तो ये वीडियो आपके लिए है मौसम बदलने के साथ साथ बालों का जढ़ना शुरू हो जाना कोई नई बात नहीं है ऐसे बहुत से लोग है जिनके गर्मियों के मुकाबले सर्दियों में बाल जादा जढ़ते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम सही रूटीन को फॉलो नहीं करते हैं बालों के सही से साफ सफाई नहीं रखते हैं एर केर रूटीन नहीं फॉलो करते हैं तो उसकी वज़े से क्या हो जाता है डेंड पानी से अपने बालों को नहीं दोना है अगर आप बाल दोते समय अधिक गर्म पानी का यूज करते हैं तो यह बालों के लिए अच्छा नहीं होता है इसलिए ध्यान रहें बालों को ज्यादा गर्म पानी से ना दो है इससे आपके बाल डैमेज हो सकते हैं अब सेकंड टिप के एक दिन पहले आप अगले दिन आप सर दोल ले हफटे में एक बार आपने बालों पर मास्क जडूर अपकैन करें तो और पर अगर आप इसमास को नहीं उस करना चाहती है तो आप कच्चा दूद लेकर उसमें हनी मिक्स करके अपने बालों पर एपलाई कर सकती है या फिर एलोवेरा जैल को सिर्दोने के 15 मिनट पहले एपलाई कर ले 15 मिनट पार एर वाश कर ले तो इससे आपके बाल सॉफ्ट एंड स्मूड रहेंगे में आप आवले का मुरब्बा खा सकती है तो आपकी हेल्थ के लिए काफी अच्छा रहेगा आप घी का सेबन कर सकती है इसके अलावा बालों में घी से मालिश करें इसे लगाने के लिए आप रूई का यूज कर सकती है अपनी डाइट में आप आवश्यक विडिमिन, मिनर और खाने में लीन मीट, दही, मचली, सोया और प्रोटीन फूट खाएं जिससे आपका यह डवलप्मेंट जो होता है वो काफी अच्छा रहता है जब भी आप अपने बालों की मसाज करें तो आपके जो नेल्स है यानि कि नाखून है वो लंबे नहीं होने चाहिए अगर आपके नेल्स लंबे होंगे तो इससे आपकी स्कैल्प जोगी वो डैमेज हो सकती है जब भी आप हेर मसाज करें तो हैंड वाश कर लें ताकि किसी भी तरीके का वैप्टीरिया फंगस सर्मना पहुचे इन सक्टिप्स को फॉलो करके आप भी अपने बालों को जढ़ने से रोक सकती है सर्दियों में अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को एक लाइक करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी फ्रेंड फैमली के साथ शेयर करिए बाई बाई